चित्तौड़गढ़ के रावतभाटा उपखंड में रहने वाली एक महिला ने पुलिस की प्रताड़ना से परेशान होकर अपने दो मासूम बच्चों के साथ जिला कलेक्टर के समक्ष पेश होकर इच्छा मृत्यु की गुहार लगाई है। मामले में पुलिस पर कांग्रेस के बेंगू के विधायक राजेंद्र सिंह बिधूड़ी के दबाव में काम करने के आरोप लगाए गए हैं। जानकारी के अनुसार रावतभाटा क्षेत्र के रहने वाली पुष्पा पत्नी नारायण गुर्जर अपने छह वर्षीय पुत्र रोहन और आठ वर्षीय पुत्री माही के साथ आज सुबह जिला कलेक्ट्रेट कार्यालय पहुंची और जिला कलेक्टर को राष्ट्रपति के नाम इच्छा मृत्यु का प्रार्थना पत्र प्रस्तुत किया। महिला ने बताया कि रावतभाटा चेयरमैन धर्मेंद्र तिलानी की कार पर पथराव हुआ था। इस मामले में उसके पति नारायण समेत कुछ लोगों को पुलिस ने आरोपी बनाया है। घटनाक्रम के बाद से ही उनका पति गायब है और उसका पता जानने के लिए पुलिस उसे परेशान कर रही है।